स्वागत है उन सभी का जो सीखना चाहते हैं, जिनमें जिज्ञासा है, क्यूरियोसिटी है, यह जानने की इच्छा है कि तरंग क्या है, कहां पर इसका इस्तेमाल होता है। और एक वो लोग होते हैं जो बिल्कुल भी सीखना नहीं चाहते हैं, चाहे ये टॉपिक उनकी बुक में क्यों ना ही हो, मतलब उनकी बुक में टॉपिक होगा परंतु वो सीखना नहीं चाहते हैं, तो वो कभी सीख नहीं सकते हैं। और जो चाहते हैं कि हमें कुछ नया सीखना है, क्यूरोसिटी है, तो वो सीखते हैं। तो उन सभी का स्वागत है जो देखना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो है तरंग, वेव। तरंग हम लोगों ने देखा होगा, जैसा कि अपने दैनिक जीवन में भी हम लोग तरंगों का इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि यदि कोई वस्तु हमें दिखाई नहीं देती है तो हम लोग प्रकाश का इस्तेमाल करते हैं। तो प्रकाश क्या है? तरंगों की फॉर्म में वर्क करता है, तो प्रकाश तरंगें होती हैं। दूसरी आपकी ध्वनि तरंगें, जैसा कि आप हमें सुन पा रहे हैं, तो ये सब क्या है? एक माध्यम है तरंगों का, जिसे हम लोग साउंड वेव कहते हैं। भूकंप तरंगें, जैसा कि जब भी भूकंप आता है तो शायद हमें पता नहीं चल पाता है, लेकिन जितने भी सरीसृप, रेप्टाइल जीव होते हैं उन सभी को पहले से आभास हो जाता है कि भूकंप आने वाला है, क्योंकि वो भूकंप तरंगों को महसूस कर सकते हैं। समुद्र तरंगें, समुद्र में उठने वाली तरंगें और रेडियो तरंगें। रेडियो जब भी देखा होगा आपने, जब हम लोग रेडियो बजाते हैं तो उसमें आवाज कहां से आ रही है, वो भी रेडियो तरंगों के द्वारा। तो ये सभी हमारे दैनिक जीवन में तरंगों का बहुत महत्व है। तो आज हम लोग जानेंगे कि तरंगें होती क्या है। तरंगें क्या है? एक डिस्टर्बिंग प्रोड्यूस करती हैं। डिस्टर्ब क्या है कि इसको आप ऐसे समझिए कि एक पूरी क्लास है, सभी बच्चे बैठे हैं, उसमें से एक बच्चा क्या करे, गुनगुनाना स्टार्ट कर दे, तो सभी बच्चों का ध्यान उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। परंतु उसमें आपने एक चीज ऑब्जर्व करेंगे कि सभी बच्चे अपनी जगह स्थान पर हैं, परंतु क्या है, सबका ध्यान डिस्टर्ब हो गया, विक्षोभ हो गया। ऐसे ही है तरंगों में कि ये क्या करते हैं, किसी भी माध्यम में डिस्टर्बेंस प्रोड्यूस करने की इनमें प्रॉपर्टी होती है। कैसे? Wave motion, तरंग गति। A wave is the disturbance produced in the medium from in equilibrium condition. Equilibrium condition साम्यावस्था में डिस्टर्ब उत्पन्न कर देना, which travel with the finite velocity in the region of space. Finite velocity में ये वर्क करती हैं। Wave motion transfer energy from one point to another. तो ये क्या करती हैं, अपनी जो एनर्जी है एक जगह से दूसरे मीडियम को ट्रांसफर करती है एनर्जी, which में मतलब ट्रांसफर करती हैं और नहीं भी, और may not displace particle of the medium. मतलब ध्वनि तरंगें क्या करती हैं कि या तो अपनी एनर्जी को ट्रांसफर करती हैं और ट्रांसफर नहीं भी करती हैं। तो इसे हम लोग तरंगें कहते हैं। किसी माध्यम में कोई डिस्टरबेंस, विक्षोभ या हलचल उत्पन्न कर देना बिना किसी अपने रूप परिवर्तन के, और जिसे हम लोग क्या कहते हैं, तरंगें कहते हैं। और तरंगें क्या करती हैं, एक निश्चित चाल में बढ़ती रहती हैं। अगर आपने एक पत्थर मार दिया पानी में तो तरंगें दूर तक चली जाएंगी। मतलब ये क्या है, आपके एक निश्चित चाल में अपने आगे बढ़ती चली जाएंगी, यही तरंगें हैं। अगर हम लोग इसको समझें एक प्रैक्टिकल के माध्यम से कि तरंगें कहां होती हैं, तो आपने क्या किया, एक तालाब में एक पत्थर डाल दिया, पत्थर आपने फेंका, तरंगें उत्पन्न होने लगी। तो देखा होगा आपने तरंगें बढ़ती चली हुई जाती हैं, ऐसे बढ़ती जाती हैं। या फिर आपने क्या किया, एक रस्सी बांधी और आपने उसको ऊपर नीचे हिलाना प्रारंभ कर दिया, तो ऐसी प्रॉपर्टी वहां पर उत्पन्न हो जाती है। ये तरंगें हैं। परंतु तरंगों को एक और इसमें इंपॉर्टेंट बात होती है कि तरंगें का जो फिजिकल बॉडी है वो अपने स्थान पर ही रहती है, बस वो एनर्जी दूसरी जगह ट्रांसफर करती हैं। जैसे कि अगर आप रस्सी के फॉर्म में देखेंगे तो ये जो रस्सी है या तो नीचे जा रही है या फिर ऊपर जा रही है, तो यहां की रस्सी तो अपनी जगह पर फिक्स है, बस क्या करे वो एनर्जी को दूसरे पास वाले मीडियम को ट्रांसफर कर रही है। या तो आप इसको समझिए ऐसे, या फिर समझ लीजिए कि आपने पानी, तालाब के पानी में आपने पत्थर मार दिया तो वहां पर क्या होगा, तरंग उत्पन्न होगी। पत्थर आपने ये मारा, ये यहां पर तरंग उत्पन्न हो गई।
तरंगें बढ़ती हुई चली जाती हैं। परंतु अगर उसी जगह आप क्या करेंगे, फोम का या कॉर्क प्लास्टिक का आप यहां पर फेंकेंगे तो क्या होगा, ये कॉर्क है वो अपनी जगह पर यहां पर फिक्स रहेगा, परंतु तरंगें आगे जाएंगी। तो जो हम लोग क्या सोचते हैं कि तरंगें क्या करती हैं, यहां का जो पानी है वो या जो मटेरियल वो दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहा है, तो इसमें ऐसा नहीं होता है। सिर्फ ये क्या करती है, एनर्जी अपने पास वाले पार्टिकल को ट्रांसफर करती हैं। अगर आपने यहां पर कॉर्क फेंका, प्लास्टिक का जो पीस है आपने यहां पर फेंक दिया, तो क्या होगा, ये इसी जगह पर ऊपर नीचे गति करेगा। इसका मतलब क्या है कि यहां का जो पार्टिकल है वो इसी जगह पर रहते हैं, परंतु इन्होंने क्या किया, एनर्जी दूसरे को ट्रांसफर करते जा रहे हैं। कैसे, जैसे आप रस्सी को समझिए तो यहीं की रस्सी कभी ऊपर कभी नीचे, मतलब आपका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड या मिनिमम एम्पलीट्यूड में ही वर्क कर रहा है, या तो ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। तो यहां की रस्सी तो यहीं रही, ऐसा तो नहीं कि यहां की रस्सी यहां पर आ गई, ऐसा नहीं है। इसलिए यह कहा गया है कि ये सिर्फ अपनी एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करती हैं, परंतु ये फिजिकली तौर पर ये अपनी जगह फिक्स होती हैं। तो ये है एम्पलीट्यूड, जो कि टाइम के रिस्पेक्ट में एक कांस्टेंट वेलोसिटी में आगे बढ़ता जाता है, जिसमें आपका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड और मिनिमम एम्पलीट्यूड होते हैं। तो आप समझ गए कि तरंगें क्या है, एक हलचल है जो किसी भी माध्यम में डिस्टरबेंस उत्पन्न कर देती है, तथा इसकी जो तरंग, इसकी जो चाल है वो निश्चित होती है और निश्चित ही क्रम में ये आगे बढ़ती चली जाती है। इसे हम लोग तरंगे कहते हैं। तरंगे क्या है, एक डिस्टरबेंस प्रोड्यूस कर देती हैं किसी भी माध्यम में, और यह एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करती हैं और नहीं भी करती हैं। तो आशा करते हैं कि आप ये छोटे सा टॉपिक समझ गए होंगे कि तरंगें क्या है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर उसी टॉपिक के साथ कि जिसे जिज्ञासा है, जानने की इच्छा है, चाहे वो स्टूडेंट हो या नहीं, बस वो सीखना चाहता है कि इस दुनिया में क्या हो रहा है, वो सीखता है और जो बिल्कुल भी सीखना नहीं चाहता है तो वो नहीं सीखता। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब सूर्य निकलता है तो जो आंख वाले लोग होते हैं उनके लिए तो सवेरा होता है, परंतु जब सूर्य निकलता है तो जो आंख वाले व्यक्ति हैं उनके लिए तो सवेरा है, परंतु उल्लू के लिए तो रात हो रही होती है। क्यों? कि वो तो देख उसकी कैपेबिलिटी है ही नहीं। इसलिए कोई भी नॉलेज है जहां से भी मिले आप कैप्चर कीजिए और अपने ज्ञान को बढ़ाइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।